Hello friends, welcome to knitting patterns. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये डबल कलर का डिज़ाइन। देखिए बहुत ही इजी डिज़ाइन है ये और देखिए कितना सुंदर ये लग रहा है। बच्चों के स्वेटर में ये बहुत ही अच्छा लगेगा। आप चाहें तो इसे डबल कलर में बना सकते हैं, आप चाहें तो इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हैं। वैसे तो ये बड़ों की Cardigan में भी आप बना सकते हैं, लेकिन बच्चों के स्वेटर में ये बहुत अच्छा लगेगा। देखिए बेबी Cardigan अगर आप बनाएं तो आप उसमें ज़रूर बनाइए, क्योंकि बहुत ही इजी डिज़ाइन है। सिर्फ दो सिलाई का डिज़ाइन है ये। दो सिलाई प्लेन हमने बनाई है और दो सिलाई में डिज़ाइन है ये। चार चार सिलाई की हमने ये सभी कलर की लाइंस बनाई है इसमें। आप अगर इसको गैप पे रखना चाहते हैं तो जो मैंने दो सिलाई प्लेन रखी है बीच में, आप उसको चार सिलाई कर सकते हैं, तो ये थोड़ी थोड़ी दूरी पर आ जाएगा। लेकिन मैंने बीच में दो दो सिलाई का ही गैप रखा है इसमें। दो सिलाई का ये डिज़ाइन है और दो सिलाई का इसमें गैप है। इसमें फंदे आप कितने भी ले सकते हैं। इसमें ये नहीं है कि आपको इवन नंबर में फंदे डालने हैं कि ऑड नंबर में फंदे डालने हैं। आप कितने कैसे भी फंदे डालेंगे ये सब में एडजस्ट हो जाएगा।
Knitting Patterns को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
देखिए यहाँ मैंने ये फंदे डाल के रखे हैं। जिस भी स्वेट जिस भी कलर का आप स्वेटर बना रहे हैं पहले बॉर्डर बना लेंगे और बॉर्डर बनाने के बाद आप ये डिज़ाइन शुरू करेंगे इसमें। देखिए पहला फंदा हम बुन लेंगे, दूसरा फंदा हम बिना बुना लेंगे। पूरी सिलाई हमें करनी है। एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा बिना बुना लेंगे। ये बिना बुना ले लिया, इसको बुन लिया। सीधा बुनना है हमें इसे। ये बिना बुना लेंगे, ये बुनेंगे, ये बिना बुना लेंगे, ये बुनेंगे और ये बिना बुना लेंगे। इस तरह से हमारी ये पहली सिलाई कंप्लीट हो गई। दूसरी सिलाई हम लेंगे। ये वाला फंदा हमें जो हमने बिना बुना लिया है वो हमें बिना बुना ही लेना है इस बार भी, दूसरी सिलाई में भी, और जो बुना है वो बुनना है। लेकिन ये हमारी उल्टी साइड है, जो हमने सीधी साइड से बुना तो इस फंदे को हमने सीधा बुना, और जो उल्टी साइड है इधर से भी हम इस फंदे को सीधा ही बुनेंगे। इस तरह से ये बिना बुना लिया, ये बुन लिया, ये बिना बुना लिया, और ये थोड़ा सा दोनों सिलाई ही थोड़ा थोड़ा ढीला बुनेंगे हम इसको, ताकि ये डिजाइनिंग हमारी उभरी हुई आए। ये बिना बुना लिया। आप देख रहे होंगे उल्टी साइड से भी मैं ये फंदे सीधे ही बुन रही हूँ और सीधी साइड से भी ये फंदे सीधे ही बुने जाएंगे।
ये सीधा बुना, फिर ये फंदा बिना बुना लिया, ये फंदा सीधा बुना, ये बिना बुना लिया, ये सीधा बुन दिया। दो सिलाई का ये सिर्फ डिज़ाइन है। अब दो सिलाई में ये डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसी कलर से, जिस कलर से हम डिज़ाइन बना रहे हैं उसी कलर से हमें दो सिलाई सीधे उल्टे की बनानी है, एक सिलाई सीधी और एक सिलाई उल्टी। इस तरह से अब ये सारे फंदे हमें बुनने हैं, कोई भी फंदा इसमें बिना बुना नहीं लेना है। ये हमने सीधी सिलाई बना दी। अब एक उल्टी सिलाई बनाएंगे। ये देखिए, ये डिज़ाइन बन के तैयार हो गया दो सिलाई में। अब हम अगला कलर लगाएंगे। अगले कलर में भी हमें वही रिपीट करना है, एक फंदा बुनना है, एक बिना बुना लेना है, एक बुनेंगे, एक बिना बुना लेंगे, एक बुनेंगे। इस तरह से ये वाली सिलाई भी हम कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, अब अगली सिलाई पर आएंगे। ये वाला तो हमें बिना बुना ही लेना है। ये वाला हम बुनेंगे बिल्कुल उसी तरीके से, उल्टी साइड से भी हम सीधा फंदा बुनेंगे, इस तरफ ही रखेंगे हम धागा, उसी से हमारी डिजाइनिंग बनेगी। ये बिना बुना लेंगे, इसको बुनेंगे, ये बिना बुना लेंगे, इसको बुनेंगे। ये देखिए, अब ये इस तरीके का डिजाइन आ गया। अब हम इसी सला, इसी कलर से, जिस कलर से हम अभी डिजाइन बना रहे हैं उसी कलर से दो सिलाई सादी बना लेंगे, यानी एक सीधी सिलाई एक उल्टी सिलाई बिना किसी डिजाइन के। सिर्फ दो सिलाई का डिजाइन है ये और बहुत ही प्यारा लगता है बनने के बाद। बस आप इसमें कलर का ध्यान रखें, एक कलर आप ज़्यादा डार्क लेंगे, एक बिल्कुल लाइट कलर लेंगे।
ये देखिए, इस तरीके का ये डिज़ाइन बन के तैयार होगा। दो दो सिलाई हमें इसमें शादी करनी है और दो दो सिलाई का ये डिज़ाइन है। बस यही हमें रिपीट करते जाना है। हर चार सिलाई के बाद हमें धागे का कलर चेंज करना है, दूसरे कलर का धागा लगाना है। देखिए, ये इस तरह से ये बन के तैयार हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। बहुत ही इजी डिज़ाइन है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.